हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Movies Recipe में आपका स्वागत है। आज की रेसिपी में हम बात करेंगे फिल्म fukrey 3 के ट्रेलर के बारे में। fukrey 3 एक भारतीय फिल्म है जो 28 सितंबर 2023 को रिलीज होगी। मेघदीप सिंह और लांबा फिल्म के सहनिर्माता है और स्टार प्रोजेक्शन में Richa Chadha, Varun Sharma, Pulkit Samrat और मंजोत सिंह शामिल है। fukrey 3 में एक और सेलिब्रिटी है Pankaj Tripathi. इसे पहले कि हम ट्रेलर के बारे में विस्तार से बात करेंगे, हम फिल्म के विवरण पर चलते हैं। fukrey 3 एक बहुप्रतीक्षित भारतीय फिल्म है जिसका निर्देशन मेघदीप सिंह लांबा ने किया है। फिल्म का निर्माण फरहान अख्तर एंड रितेश सिधवानी ने किया है और प्रसिद्ध दयावर्सन द्वारा निर्मित है। यह फिल्म सम्मानित होने की परंपरा को जारी रखते हैं। फिल्म दिखाने की बात आती है तो फिल्म चुटकुलों से भरी हुई है। इस फिल्म में चूचा की भूमिका एक ऊर्जा जोड़ती है और दर्शकों को खूब एंटरटेन करेगी। कॉमेडी में fukrey 3 अच्छे परिणाम देगी। इस फिल्म में varun sharma और pulkit samrat स्कूली छात्रों की लाइफ को दिखाती है जो अपनी परीक्षा में फेल हो जाते हैं और अपने कॉलेज तक नहीं पहुंच पाते। इस फिल्म में चूचा ने ट्रेलर की शुरुआत दो तरफा हमले के साथ की है। उसने एक चुटकुले के साथ दर्शकों को डाइवर्ट कर दिया है। इन अदर सीन, ऋचा एक भोली पंजाबन की भूमिका निभाती है जो बड़ी बनना चाहती है और दिल्ली की दुनिया पर राज करना चाहती है। उसने एक बेहतरीन अंग्रेजी पंक्तियों के साथ सीन की शुरुआत की और एक बड़ी मिस्टेक कर दी। मैं पूछना चाहूंगी कि निर्माताओं ने फिल्म में क्रेडिट जोड़ने का विकल्प क्यों चुना? क्या उन्हें लगता है कि दिल्ली सरकार अधिकतर अज्ञानी है? मंजोत सिंह और Pankaj Tripathi दो मेन कैरेक्टर है। वे फिल्म को एक बेहतरीन एहसास देते हैं और फिल्म को दर्शकों से जोड़ने में मदद कर सकते हैं। मेरा मानना है कि यह फिल्म ट्रेलर से कहीं ज्यादा दर्शकों को जोड़ती है।